दोस्तों फिल्म इंडस्टरी में सभी कलाकार को उतार चड़ाओ देखना पड़ता है, चाहे वा कितना भी बड़ा एक्टर क्यों ना हो, लेकिन एक समय ऐसा भी आता है जब उसकी सभी फिल्में हिट होने लगती हैं। लेकिन कई ऐसे भी एक्टर होते हैं जो सालों भर एक हिट फिल्म के लिए तरस्ते रहते हैं वहें कई ऐसे भी एक्टर हैं जो एक ही साल में ब्लॉक बश्टर फिल्म भी कर जाते हैं आज हम ऐसे ही दस एक्टर के बारे में जानेंगे जो एक साल के अंदर एक नहीं इससे कहीं ज़्यादा ब्लॉकबश्टर फिल्में दी हैं दोस्तो वीडियों शुरू करने से पहले आप सबसे एक ही रिक्वेश्ट है आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो जरूर करें नमबर एक पर हैं बॉलियूट के हैंडसम हीरो सलमान खान जी हिंदी सिनेमा में इनका एक तरफा राज रहा है इनकी बराबरी किसी और एक्टर से नहीं की जा सकती इनको भी अपनी फिल्मी केरियर में उतार चड़ाओ देखना पड़ा है वैसे सलमान खान कई ब्लॉक्बेस्टर फिल्में दी हैं लेकिन वर्स 2015 में इनकी दू फिल्में ब्लॉक्बेस्टर हुई थी पहली थी प्रेम रतन धन पायो वैसे तो सलमान भाई की फिल्म एक्षन और मारधार वाली होती है लेकिन यह एक रूमैंटिक फिल्म है जिसमें सलमान खान के साथ सोनम कपूर और नील नितिन मुकेस ने एक्टिंग की है लगबग 180 करोन की बजट में या फिल्म बनाई पाकिस्तान के उपर फिल्माई गई इस फिल्म को पबलिक से बहुत प्यार मिला हाला के इस फिल्म के जरिये दोनों देसों के बीज भाई चारा को दिखाया गया है सलमान खान के साथ फिल्म में करीना कपूर और नमाजु दिन सिद्धिकी ने एक्टिंग की है जहां फिल् अपर दो पर हैं बाल्यूट के बास सारुक खान यह भी किसी से पीछे कहां रहने वाले हैं फिर चाहे हेट फिल्म की बात हो या ब्लॉक बश्टर फिल्म की इनολाप से पर वह रही थी लेकिन η साल की फिल्म पठान ने एक बार फिर से सारुक खान की केरियर को उठा दिया है सारुक खान ने वर्ज 1995 में कुल साथ फिल्में दी थी जिसमें से इनकी दो फिल्में ब्लॉक बश्टर हुई थी पहली थी करन अर्जुन जिसमें सारुक खान के साथ सल्मान खान, हमरेस पूरी, काजोल और ममता कुलकरनी थी लगबग 6 करोन की बजट में या फिल्म बनी थी इस फिल्म ने 43 करोन का बिजनस किया था और या फिल्म ब्लॉक बश्टर हुई थी दूसरी फिल्म है दोस्तों दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे जो आज भी मुंबई के एक सिनेमा घर में चल रही है या सारुक खान के कैरियर की सबसे बड़ी फिल्म है जिसमें सारुक खान के साथ काजोल और हमरेस पूरी जी है लगबग 4 करोन के बजट में या फिल्म बनाई गई और फिल्म ने पूरे वर्ल्ड वाइट से सब करोन से ज़्यादा की कमाई की जिसके चलते या फिल्म आल टाइम ब्लॉक बच्टर हुई थी नमबर 3 पर हैं बिग बी अमताब बच्चन जी जिन्होंने अपने एक्टिंग के बल्बूते पूरे हिंदी सिनेमा का नजरिया ही बदल दिया था वैसे तो दस से ज़्यादा ब्लॉक बच्चन ने दी है लेकिन वर्स 1975 में इनकी 6 फिल्म रिलीज हुई जिसमें से 2 फिल्म ब्लॉक बच्चन हुई पहली है दीवार ये अमताब बच्चन के केरियर की पहली ब्लॉक बच्चन फिल्म है फिल्म में अमताब बच्चन के साथ ससी कपूर, नीतु सिंग और निरूपा रहे थी लगबग एक करूं तीस लग के बजट में या फिल्म बनी और फिल्म ने पूरे वर्ड वाइट से करीब साड़े साथ करों की कमाई की थी दूसरे फिल्म है सोले, जो हिंदी सिनेमा की सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली और पसंद की जाने वाली फिल्म है इसे आल टाइम ब्लॉक बेश्टर होने से कोई रोक नहीं पाया अमताब बच्चन धरमेंद हेमा मानली, जया बादरी, हमजद कान और संजीव कुमान ने क्या कमाल का अभिने किया है करीब तीन करों के बजट में या फिल्म बनाई गए थी और फिल्म ने उस टाइम पर पूरे वर्ल्ड वाईर से पचास करों की तावर तोड़ कमाई की थी नमबर चार पर हैं दोस्तो धरमेंद रपाजी ही मैंन के नाम से मसहूत धरमेंद अपनी दंदार डायलाग के लिए मसहूर है दोस्तो वर्स 1975 में धरमेंद की दस फिल्में रिलीज हुई जिसमें से दो फिल्म ब्लॉक बश्टर हुई प्रतिग्या धरमेंद रहिमा मालनी की जोड़ी में बनी इस फिल्म ने खुब वावाई बटोरी लगबग डेड़ करोन की बजट में या फिल्म बनाई गी इस फिल्म ने पूरी वर्स साथ करोन की कमाई की थी लोगों ने इस फिल्म को ब्लॉक बश्टर करवा दिया दूसरी फिल्म है सोले जिसके बारे में मैंने अभी अभी बताया है इस फिल्म में में रोल धर्मिन जी का है फिल्म के लाश में अमताब बच्चन जी मर जाते हैं फिर विलन को मारने का काम धर्मिन रेक करते हैं नमबर पांच पे हैं राजेश खन्ना जी जिन्हों ने अपने टाइम पर दना दन हीट और ब्लॉगवेश्टर फिल्म दी लेकिन वर्स 1989 में इनकी पांच फिल्में रिलीज हुई जिनमें से इनकी दो फिल्म ब्लॉगवेश्टर हुई पहली फिल्म है आराधना जो रोमाइन्टिक और ड्रामा फिल्म है राधना और सरमिला टैगोर के एक्टिंग में या फिल्म बनी लगबग 80 करोण के बजट में बनी इस फिल्म ने पूरे वर्ल्ड से 7 करोण की कमाई कर डाली जिससे फिल्म ब्लॉगवेश्टर बन गई दूसरी फिल्म है दो रास्ते जिसमें एक्टिंग की है राधना मुमताज बलरासानी और प्रेम चोपड़ा लगबग एक करोण की बजट में बनी इस फिल्म ने पूरे वर्ल्ड से 6 करोण की कमाई की और फिल्म ब्लॉगवेश्टर बन गई नमबर 6 पर हैं दिलीव कुमार जी जो इंडिया के सायद पहले मेगा इस्टार हैं लगबग भारत के आजादी के पहले से फिल्मों में एक्टिंग कर रही हैं लेकिन वर्द 1960 में इनकी दो फिल्में रिलीज हुई और दोनों ब्लॉगवेश्टर हुई पहली थी कोही नू दूसरी फिल्म थी मुगल आजम जो मुगल सामराज के उपर फिल्म आई गई थी जिसके गाने काफी हिट हुए लगबग 60 लाग के बजट में बनी इस फिल्म ने 11 क्रोन की धुवाधार कमाई की और या फिल्म ब्लॉगवेश्टर नहीं हाल टाइम ब्लॉगवेश्टर इनकी चार फिल्में रिलीज हुई थी जिसमें से दो फिल्म ब्लॉगवेश्टर हुई पहली है हम किसी से कम नहीं इसी नाम से एक और फिल्म बन चुकी है लेकिन या फिल्म जब बनाई गई थी तो इसके उमुके किरदार में थी रिसी कपूर, तारिक कान और काजल किरन उस समय इस फिल्म का बजट करीब 1,90 लग था और फिल्म ने पूरे वर्ल्ड वाइड से 8,50 लग की कमाई कर ली थी दूसरी फिल्म थी अमर अकबर इंतनी, रिसी कपूर के साथ अमिताब बच्चन बिनोत खन्ना थे लगबग 1 करोण के बजट में बनी इस फिल्म ने पू फिल्म रिलेज हुई और दोनों ब्लॉग वश्टर हुई पहली है पदमावत जो दीपका पाद्यकूर रणवीर सिंग साहित कपूर के जोड़ी में बनी फिल्म है जो भारत के इतियास पर बनी फिल्म है लगबग 215 करोण के हाई बजट में बनी इस फिल्म ने पूरे वर से बलॉग वश्टर हुई नवर नौप इनकी दों में ब्लॉग बजटर हुई पहली फिल्म है राम लकं जो एनल कपोड जैकी सराफ माधृ दिचित धिंपल कपाडिया और हमारीस पूरे के बजट में बनी थी और पूरे वर्डंव करों के बनी फिल्म देशित हो Chi दूसरी फिल्म है त्रीदेव क्राइक्षन से भरपूर इस फिल्म में जैकिस राव के साथ नसरूद दिनसा और सनी देवल थे लगबग 2.97 लग के बजट में बनी इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइट से 14 करोन की कमाई की थी नमबर 10 पर है रितिक रोसन जो बॉलिवूट के सबसे हैंसम हिरो हैं डिरेक्टर और एक्टर राकिस रोसन इनके फादर हैं दोस्तों साल 2006 में इनकी दू फिल्में रिलीज भी थी और दोनों ब्लॉक बश्टर हुई पहली है क्रिस जिसके मुख के कलाकार रितिक रोसन प्रि अब इसे एक बच्चेन उदे चोपड़ा ऐसोर याराय भी पासा बसू दोस्तों इस फिल्म का बजट लगबग 35 करोन का था फिल्म ने पूरे वर्ल्ड वाइट से 148 करोन की कमाई की थी और या फिल्म ब्लॉक बश्टर थी दोस्तों मैंने जितने भी एक्टर को बताया कि किसी ने भी दो से ज्यादा ब्लॉक बश्टर फिल्म एक साल में नहीं दी और दोसी कम भी नहीं दी तो आप लोग अब डिसाइट करिएगा इसमें से सबसे बड़ी कलाकार कौन है